क्रोना वाइरस एक ऐसा वाइरस का समू है जो उन लोगों के कॉंटेक्ट में आने से हो जाता है जो इस वाइरस से पहले ही से इन्फेक्टेड है क्रोना वाइरस से मौत की संख्या 490 पहुँच गई है और इसके घटने की कोई आसंखा अभी तक दिखी नहीं अभी तक के अनुसार 24,324 लोग इससे पीडित है वो भी पूरे विश्व अस्तर पर और हेल्थ एक्सपर्ट ने कहा है कि मौत की संख्या में बढ़ोती दिखी जा सकती है और अनुमान लगाया जा रहा है कि ऑफिसियल डाटा में बताये गए अनुमान से कई गुना जाधा मौत हो चुकी है चाइनी साइंटिस्ट की रिपोर्ट की माने तो उन्होंने एक नया एप्रोज तयार किया है इस कोरोना वाइरस की ट्रीटमेंट के लिए उन एंटिवाइरल ड्रग का इस्तेमाल किया जा रहा है जिनका एचाइबी और इंफ्लोंजा के लिए इस्तेमाल किया जाता है पर अभी तक ये नहीं पता चला है कि इससे कितने मरीच ठीक हुए हैं कोरोना वाइरस के पहचानने के कुछ सिम्टम्स इस परकार है हमारे सांस लेने वाले नली में दिक्कत मतलब हम ठीक से सांस नहीं ले पाते हैं फिबर कफ और दर्द इसके कारण किड्नी फैल भी हो सकती है और मौत तक हो सकती है इससे बचनी के लिए अपने हाथ को लगातार साफ रखें अपने मूँ और अपने नाक कान को ढग कर रखें अगर आप अंडे या मीट खाते हैं तो उसे अच्छे से पका कर खाएं किसी के साथ जैसे आप अपने आसपास के लोगों के साथ काफी नजदीक नहीं आए अगर किसी को तेजखासी, सर्दी या सांस लेने में दिक्कत है तो उसे कॉरोना वाइरस होने की संभाब ना है अब बात करते हैं भारत की, यूपी उत्तर परदेश में एक आदमी को आईसोलेशन वाड में रखा गया है जो की बलरामपूर का है, उसका नाम जमालूदीन है और वो 15 दिन पहले ही चाइना से लोटा है और अभी जिस वैक्ति को आईसोलेशन वाड में रखा गया है, उसकी जाच की प्रकेरिया हो रही है उसके सेंपल्स को अभी भीजा गया है लेबरेटरी में ताकि इससे पता चल सके कि उसे कोरोना वाइरस है की नहीं अभी तक कोरोना वाइरस की तीन पोजिटिव रिपोर्ट आ चुकी है, जो की तीनों केस केरल की थी और वो लोग जिन में ये कोरोना वाइरस पाया गया, वो भी कुछ दिन पहले ही चाइना से भारत लोटे थे एक बात हमिसा याद रखिए, आप तब तक कोरोना वाइरस के सिकार नहीं हो सकतें, जब तक की आप उन लोगों के कोंटेक्ट में नहीं आतें, जो इस कोरोना वाइरस से पहले ही से इंफेक्टेड है इसलिए हमिसा लोगों के कॉंटेक्ट में आने से जरूर बचें सतर करहिए और अपने सेहत का खयाल रखिए फिर मिलेंगे एक नई अपडेट्स के साथ थबते के लिए जहन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे अपडेट्स के लिए धन्यवाद